Hello student, I Doctor Archana Singh welcomes you all to my educational channel. आज मैं सूतिकागार या सूतिका गृह तथा LABOUR WARD के बारे में डिस्कशन करूंगी। प्रसूति तंत्र Paper one Part A का होल सिलेबस सारा लेक्चर्स मैं अपलोड कर चुकी हूँ और उसका लिंक मैंने यहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी शेयर कर दिया है, आप यहाँ से भी देख सकते हैं। तो स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं सूतिकागार। सूतिकागार तो सूतिकागार या सूतिका गृह सभी संहिताओं में प्रसव के समय स्त्री को एक पृथक गृह निर्माण कर उसमें रहने के लिए निर्देश दिया गया है तथा संभवतः ये प्रत्येक प्रसूता के लिए नवनिर्मित करके पुनः समाप्त कर दिए जाते हैं। और सूतिकागार में हम तीन बिंदुओं पर देखेंगे। सूतिकागार का निर्माण मतलब कब निर्माण करना चाहिए और किस वस्तु से निर्माण करना चाहिए। सूतिकागार में संग्रहणीय द्रव्य क्या क्या औषधियाँ, उपकरण आदि संग्रहण करने चाहिए तथा सूतिकागार में प्रवेश विधि कि कब उसमें प्रवेश करना है। फर्स्ट सूतिकागार निर्माण। तो सूतिकागार निर्माण के लिए बताया आचार्य चरक और वाग्भट ने कि इसका निर्माण नौ मास के जो नवा मास लग जाता है गर्भिणी का उसके पूर्व ही करना चाहिए। और आचार्य टीकाकार इंदु ने बताया है कि नवम मास प्रारंभ होने के बाद इसका निर्माण करना चाहिए। आचार्य चरक ने सूतिकागार निर्माण के लिए बताया है कि नवम मास के पूर्व ही इसका निर्माण करना है। और भूमि उन्होंने बताया कैसी भूमि का सिलेक्शन करना है जहाँ पे कि अस्थि, शर्करा, कपाल आदि ना हो, इससे रहित हो तथा प्रशस्त रूप रस गंध वाली भूमि हो, ऐसी भूमि पे सूतिकागार का निर्माण का निर्देश किया। तथा सूतिकागार निर्माण के लिए बताया काष्ठ लकड़ियों से बनाने का निर्देश किया है। तो काष्ठ निर्माण से बनाने के पीछे ये हो सकता है काष्ठ लकड़ियाँ जो होती इजली अवेलेबल हो जाती हैं तथा वो जब इसको कार्य समाप्त हो गया प्रसव का, उसके बाद जब इसको नष्ट करना है, समाप्त करना है तो भी इजी समाप्त कर सकते हैं। तथा लकड़ियों पे जो थंडर स्टॉर्म होता है उसका भी असर नहीं होता है। तो लकड़ियों के लिए आचार्य चरक ने बताया है बिल्व, तिंदुक, इंगुद, भल्लातक, वरुण, खदिर या अन्य कोई भी काष्ठ जो ज्ञाता बताएं उससे निर्माण करना चाहिए। एंड द्वार कि सूतिका गृह का जो डोर है वो पूर्व या उत्तर की तरफ होना चाहिए, ऐसा आचार्य चरक का व्यू है। और अच्छी प्रकार से आलेपन युक्त हो, छत युक्त हो, दरवाजे खिड़कियों पर पर्दे लगे हुए हों और जो वास्तुशास्त्र ज्ञाता हो उसके अनुसार, उसके राय के अनुसार अलग अलग अग्नि, जल, उदूखल रखने का स्थान हो और भी उपकरण रखने का स्थान, शौच घर, स्नान घर, रसोई घर, इन सब से युक्त होना चाहिए। और एक स्पेशल बात कि ये ऋतु सुखम, सूतिकागार जो भी निर्माण करे ऋतु सुखम, सभी ऋतुओं में सुखकर हो, ऐसा निर्माण करना चाहिए। आचार्य सुश्रुत ने सूतिकागार के लिए अरिष्ट या अरिष्टम आगार ऐसा वर्ड इसके लिए यूज किया है। सूति और सूतिका गृह निर्माण के लिए बताया है कि वर्ण के अनुसार निर्माण करें, कि उन्होंने वर्ण के अनुसार भूमि, प्रदेश और काष्ठ का वर्णन किया है। ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, इनके लिए क्रमशः श्वेत, रक्त, पीत, कृष्ण ऐसी भूमि पर निर्माण करें तथा जो काष्ठ लकड़ी यूज करना है, बिल्व, न्यग्रोध, तिंदुक, भल्लातक, क्रमशः ये वर्ण के अनुसार इसका उपयोग करें तथा इन्हीं उपरोक्त लकड़ियों से निर्मित पलंग का निर्माण करना है। और जो सूतिकागार है वो पर्दे लगे हुए होने चाहिए, दीवारें अच्छी तरह से लिपि होनी चाहिए। और इसका द्वार, सूतिकागार का जो द्वार दरवाज़ा है, डोर है, वो पूर्व या दक्षिण दिशा वाला होना चाहिए। आचार्य चरक ने बताया था इसको पूर्व या उत्तर, आचार्य सुश्रुत ने पूर्व या दक्षिण दिशा वाला। और आठ हाथ लंबा, चार हाथ चौड़ा इसका आ, बताया है कि ये इसका आ, परिणाम इतना होना चाहिए, इतना इसका मेजरमेंट है। और यथास्थान व्यवस्थित तथा रक्षा मंगल द्रव्यों से युक्त होना चाहिए। यथास्थान मतलब जहाँ पे जो चीज़ रसोई घर है या फिर शौच घर, ये सब, या जो भी उपकरण रखने का स्थान है वैसा, और पूरी तरह से व्यवस्थित होना चाहिए, ऐसा सूतिकागार का निर्माण करना चाहिए। अष्टांग संग्रह ने चर, आचार्य चरक का ही अनुसरण किया है तथा उन्होंने बताया कि बराबर अग्नि प्रज्वलित होते रहने चाहिए। अष्टांग हृदय ने बताया कि प्रशस्त देश में सभी उपकरणों से युक्त तथा शुभ नक्षत्र में इसका सूतिकागार का निर्माण करना चाहिए। अब नेक्स्ट है सूतिकागार में संग्रहणीय द्रव्य, क्या क्या उपकरण, औषधियाँ ये सब संग्रह करेंगे। तो औषधियों के लिए बताया गया है कि आचार्य ने बताया कि कुष्ठ, एला, लांगली, वचा, चव्य, चित्रक, चिरबिल्व, ये औषधियाँ मोस्टली क्या होती है, गर्भाशय संकोचक एवं अपरापातक होती है। तो ये जहाँ पे अनागत प्रसव वहाँ पे और भी कार्यों में यूज हो जाता है। और वहीं पे भूर्जपत्र है ना, सजरस का धूम भी अनागत प्रसव में इसका उपयोग करते हैं। मंडूक, पर्णी, नीप, हिंगू ये सब वेदना स्थापक होते हैं, ये यूज करते हैं। लहसुन, देवदारू, अतसी, सरसप कृमिघ्न है, रक्षोघ्न है। मधुघृत सैंधव नवजात शिशु जब हो जाता है उसके में ये इसका प्रयोग करते हैं। सूरा मैरे आशव ये अग्नि दीपक वाथर शूलशमन है, शूलशमन करता है। लवण का उपयोग करना, पंचकोल है, तैल है, कहीं पे भी मालिश करनी है, ठीक है, वहाँ पे तैल का प्रयोग करना है, बलवज है। और जल का संग्रहण करना चाहिए। जल जो होता है प्राण प्रत्यागमन के लिए बच्चे के लिए होता है उपयोग, तथा जल इसलिए भी रखा है कि बाहर से भी कोई आए तो उससे क्लीन कर सकता है हाथ पर ये सब। तो जल भी वहाँ पे और भी जो भी जल का उपयोग है उसको करने के लिए जल का भी संग्रहण करना चाहिए। एंड उपकरण, उपकरण के लिए आचार्य ने बताया कि दो पत्थर, तो दो पत्थर जो होते हैं वो प्राण प्रत्यागमन में आता है ना, दो पत्थर कर्णमूल में बजाना चाहिए। मूसल उदुखल, दो मूसल दो उदुखल है, गर्भ संग अपरा संग में प्रयोग है, या मूसल जो दो मूसल होता है वो दरवाजे पे ऐसे क्रॉस फॉर्म में रख देते हैं। इसका मतलब ये भी होता है कि इसमें अननेसेसरी और लोगों की एंट्री नहीं है। अर्धधार शस्त्र नाभिनाल छेदन के लिए, या फिर यहाँ पे इन्होंने बताया कि अयस के बने हुए, लौह के बने हुए शस्त्र का उपयोग करना है। एंड छौम सूत्र है, सूची पिपलिका दो, पलंग दो, ये सब उपकरण वहाँ पे रखने हैं। बिल्व तिंदु किंगुत की लकड़ी संग्रहण करना है अग्नि प्रज्वलन के लिए। गाय होती है शुभ शुभ संकेत होती है, और भी कार्यों के लिए खर विषभ भी संग्रहण करने के लिए बताया गया है। एंड बहुप्रसूता प्रसव कार्य कुशल सौहार्दयुक्त सतत सेवानुरत ऐसी स्त्रियां, तो आचार्य चरक वाग्भट ने बताया है कि ये जो अनेक स्त्रियां ऐसी है उनको वहाँ पे सूतिका गृह में रखना चाहिए। या आचार्य सुश्रुत ने बताया कि चार स्त्रियां हैं उनको करना चाहिए, रखना चाहिए। तथा अथर्ववेद के ज्ञाता जो ब्राह्मण हैं उनको भी सूतिका गृह में रखना चाहिए। और सूतिकागार में प्रवेश विधि आचार्य चरक ने बताया है कि नवम मास प्रारंभ हो जाने के बाद, जब नवम मास प्रारंभ हो जाए उसके बाद पूर्ण दिन में शुभ नक्षत्र में मैत मुहूर्त में शांति होम कराकर पहले गो, ब्राह्मण, अग्नि तथा जल को प्रथम प्रवेश करा के फिर अक्षत, पुष्प, नंदी मुख फल देकर स्वास्ति वाचन और आचमन कराए तथा सूतिका को दक्षिण पैर, पहले राइट लेग उसका सूतिका गृह में प्रवेश करा के वहाँ पे जाए तथा वहीं पे रह के प्रसव काल की प्रतीक्षा करनी चाहिए। और अष्टांग संग्रह ने बताया है कि अनुलोमक आहार विहार के द्वारा जो भी उसका वात मूत्र पुरुष है उसका अनुलोमन कराते हुए प्रसव काल की प्रतीक्षा करनी चाहिए। और अगर तनिक भी मलमूत्र का विबंध हो तो वहाँ पे फलवर्ती का प्रयोग अष्टांग संग्रह के अनुसार करना चाहिए। अब नेक्स्ट आता है इसका labour room. तो labour room में ये है कि labour room कन्वेंशनल भी होते हैं, एल डी आर टाइप के भी होते हैं। एल डी आर मतलब labour and delivery and recovery. तो जो रूम होता है labour room मेनली उसमें क्या क्या चीज़ें रहती हैं, तो एक तो वेटिंग या रजिस्ट्रेशन एरिया होता है, एग्जामिनेशन रूम होता है, डॉक्टर्स नर्सेज ड्यूटी रूम्स होते हैं, staff changing room, shoe changing room, मतलब labour room में जो डिलीवरी रूम है वहाँ से वहाँ उसमें जाने से पहले शू चेंज करके, मतलब जो बाहर के शूज है उसको अंदर नहीं पहन के, इन्फेक्शन से प्रिवेंट करना है तो ये सब नहीं जाना चाहिए। और फिर जो आपका प्रोसीजर डिलीवरी रूम है वो अटैच टॉयलेट के साथ होना चाहिए, पास में ही बिल्कुल उससे लगा हुआ वहीं पे न्यू बोर्न केयर यूनिट भी होना चाहिए और twenty four hours water supply and electricity supply होना चाहिए एंड वेस्ट डिस्पोजल सिस्टम भी वहाँ पास में होना चाहिए। तो मेन ये ये चीज़ें labour room में होना चाहिए। एंड labour room requirement है कि labour room में क्या क्या सामान होने चाहिए। तो लेबर टेबल जो कि मैकेंटॉश सीट, रबर सीट होती वो, और केलिस पैड, केलिस पैड ये है, तो इसके साथ में होना चाहिए। लाइट, प्रॉपर लाइट का सोर्स होना चाहिए, कर्टेन होने चाहिए, suction machine, oxygen cylinder with face mask, sterilize glove, cotton gauze, syringe, needle, drip, I V set, ये सब होना चाहिए। फिर उसके बाद normal delivery tray with episiotomy, episiotomy tray या बेबी ट्रे, ये सारे होने चाहिए। Delivery drugs and emergency drug kit अलग होना चाहिए, ये दोनों होना चाहिए। पार्टोग्राफ, वॉल क्लॉक, एक घड़ी लगी होनी चाहिए दीवार पे, और जो भी प्रोटोकॉल है वो पूरा डिस्प्लेड होना चाहिए। And contact number, staff doctor जिनके उनके कॉन्टैक्ट नंबर्स भी वहाँ पे डिस्प्ले होना चाहिए कि जिससे जब भी ज़रूरत पड़े आप किसी को कॉल कर सकते हैं। बॉयलर होना चाहिए, वेंटिलेशन का प्रॉपर होना चाहिए अरेंजमेंट, और ट्रेंड स्टाफ एंड डॉक्टर्स होने चाहिए। तो हम देखे थे जब सूतिकागृह में संग्रहणी द्रव, उसमें भी ऑलमोस्ट ये ड्रग्स थे सारे, और डॉक्टर्स थे, मतलब बहुप्रसूता स्त्रियाँ थी, वेद ज्ञाता, यही सब थे। तो यहाँ पे भी labour room में ये सब चीज़ें रखने का निर्देश है, ये सब होना चाहिए, रिक्वायरमेंट है। फिर delivery tray, delivery tray में क्या क्या होना चाहिए? ग्लव्स होना चाहिए, स्टराइल ग्लव, कैथेटर, बावेल, जो बावेल होती है उसमें सारा एंटीसेप्टिक लोशन वगैरह रखने के लिए किडनी ट्रे होना चाहिए, sponge holder, artery forceps, cord clamp, scissors, gauze piece, mop pad and speculum. और जो episiotomy tray होता है उसमें ये जो ये डिलीवरी के ये सब सामान के साथ में Xylocaine injection ten M L syringe में लोडेड होना चाहिए, episiotomy scissor, needle holder, thumb forceps and chromic catgut, ये सब होने चाहिए। और बेबी ट्रे जो होता है जिसमें बेबी को रिसीव करते हैं या बेबी के ट्रे अलग से बना होता है, उसमें प्री वार्म टॉवल, पहले से ही गर्म किया हुआ दो टॉवल होना चाहिए। Cotton swab, mucus extractor, cord clamp, N G tube, bag mask and injection vitamin K, ये सब बेबी ट्रे में होना चाहिए। And new born care unit, तो न्यू बोर्न केयर यूनिट में radiant warmer, radient warmer है, ये रेडिएंट वार्मर का डायग्राम है। Neonatal ambu bag with face mask, mucus extractor, pedal suction machine, infant tray with clean cloth for draping the baby, oxygen cylinder, nasal catheter, laryngoscope, endotracheal intubation tube, pediatric stethoscope, drug tray for the baby, suction cannula and baby scale and weighing machine, ये सब चीज़ें होना चाहिए। तो स्टूडेंट यहाँ पे सूतिका गृह या labour room का जो स्पेसिफिकेशन होना है वो कंप्लीट होता है। If you have any doubt please message me and please like, share and subscribe. Thank you.